नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। इंडिया में Stray dogs attack एक बहुत बड़ा कंसर्न हो चुका है दोस्तों। आजकल हर स्टेट में से stray dogs attack cases report हो रहा है, इवन डेथ केसेस भी रिपोर्ट हुआ है दोस्तों। ये जो आवारा कुत्ते हैं ये एक साथ अटैक करते हैं, छोटे बच्चे तो कुछ नहीं कर पाएगा अगर अकेला है तो, है कि नहीं। और काफी सारे इंजुर्ड केसेस भी रिपोर्ट हुआ है। तो रिसेंटली अगर देखा जाएगा तो Stray dogs का जो पॉपुलेशन है इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ा है। वैसे गवर्नमेंट की तरफ से इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स रहा है, फिर भी देखिए रिसेंट कुछ ईयर्स में इनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा है, जिसकी वजह से लोगों को परेशानी हो रही है। अब इन्हें ख़त्म तो नहीं कर सकता क्योंकि हमारे देश के रूल्स एंड रेगुलेशंस इसके खिलाफ है। ऊपर से कई सारे एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट है जो Stray dogs के लिए आवाज़ उठाते हैं। तो Supreme Court में रिसेंटली एक पिटीशन पहुंचा ये बोल के कि Stray dogs की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए कुछ ना कुछ एक्शन लेना पड़ेगा गवर्नमेंट को। तो Supreme Court जज ने बोला है दोस्तों, अगर कोई Stray dogs को प्रोटेक्ट करने के बारे में बात किया जा रहा है या फिर उन्हें खाना खिलाने के बारे में बात किया जा रहा है तो वही लोग रिस्पॉन्सिबल होगा Stray dogs के वैक्सीनेशन के लिए। और अगर इन Stray dogs की वजह से किसी को इंजरी होते हैं, उनका हॉस्पिटल एक्सपेंसेस भी उन्हें बियर करना पड़ेगा। वैसे ये कोई जजमेंट नहीं है, Supreme Court की तरफ से एक सजेशन है। At the same time Supreme Court ने यह भी बोला है हमें कुछ ना कुछ सॉल्यूशन ढूंढना पड़ेगा Stray dogs menace को कंट्रोल करने के लिए। वैसे Supreme Court ने यह भी बोला है एनिमल राइट्स और सेफ्टी ऑफ द पीपल के बीच में एक बैलेंस मेंटेन करना चाहिए। ऐसा नहीं कि सारे Stray dogs को जान से मार दो, यह भी नहीं बोल रहा है, पर safety of the people top most priority है। अब इससे रिलेटेड कुछ स्टैटिस्टिक्स चेक करते हैं दोस्तों। डाटा के हिसाब से 2019 से लेके अब तक इंडिया में 1.5 करोड़ से ज्यादा एनिमल बाइट केसेस रिपोर्ट हुआ है। Highest number of cases record हुआ था उत्तर प्रदेश में से 27,52,218, इसके बाद तमिलनाडु 20,70,921, फिर महाराष्ट्र 15,75,606 and West Bengal 12,09,232। On the other hand Lakshadweep union territory में zero dog bite cases report हुआ दोस्तों 2019 से लेके अब तक। 2022 की बात करें तो पहले सात महीने में total 14.5 lakh animal bite cases report हुआ है। वैसे 2019 में Stray dogs का एक काउंट हुआ था, तब इंडिया में 1 करोड़ 53 लाख 9,355 Stray dogs थे, बट 2012 में इससे ज्यादा थे 1 करोड़ 71 लाख 38,349। तो मतलब 2012 से लेके 2019 तक Stray dogs के पॉपुलेशन में डिक्लाइन हुआ था। नाउ Highest number of stray dogs कहां पे थे? उत्तर प्रदेश में करीब 20 लाख समथिंग, फिर ओडिशा में 17 लाख, महाराष्ट्र में 12 लाख, मणिपुर, लक्षद्वीप एंड दादरा एंड नागर हवेली में जीरो Stray dogs थे। ये 2019 का डाटा है दोस्तों। वैसे दोस्तों इन्हें Stray dogs क्यों बोलते हैं आप सबको पता होगा। स्ट्रे एक पॉपुलर टर्म है उन डॉग्स के लिए जिन्हें हम अक्सर स्ट्रीट्स में देखते हैं, पर साइंटिस्ट ये वर्ड यूज नहीं करते। वो दूसरा एक वर्ड यूज करते हैं इन डॉग्स के लिए, वो है फ्री रेंजिंग। तो फ्री रेंजिंग डॉग्स का डेफिनेशन ये है दोस्तों, ऐसे डॉग्स जो किसी के डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं है and are not prevented from roaming, roam करने से उन्हें कोई प्रिवेंट भी नहीं करते, इन्हें साइंटिस्ट फ्री रेंजिंग डॉग्स बोलते हैं। वैसे हम Stray dogs बोलते हैं। अब दोस्तों देखिए, Stray dogs attack का सबसे बड़ा रिस्क है रैबिस। रैबिस के बारे में आपने शायद सुना होगा, it is a zoonotic viral disease. Zoonotic मतलब क्या होता है? ऐसे वायरस जो एनिमल से ह्यूमंस में ट्रांसमिट होता है। वैसे रैबिस होता है रैबिस वायरस की वजह से। ये लीजा वायरस जनस से बिलोंग करते हैं within the family Rhabdoviridae. Rabies virus present है रैबिट एनिमल के सलेवा में। रैबिट एनिमल मतलब इसमें डॉग, कैट, मंकी एक्सेट्रा आते हैं। Now rabies जो है 100% फैटल है, मतलब रैबिस वायरस हमारे शरीर में एंटर करने से 100% डेथ हो सकता है, but it is 100% vaccine preventable also. अगर वैक्सीन टाइम पे लगाएंगे तो रैबिस से हम 100% क्योर भी हो सकता है, ठीक है। 33% of global rabies deaths are recorded in India. देखिए ग्लोबली जितने रैबिस डेथ्स रिपोर्ट होता है ना, उसका 33% जो है इंडिया में रिपोर्ट होता है। And the most common reservoir of the virus is the domestic street dog, especially in South Asia and Africa. देखिए दोस्तों, रैबिस वायरस का मोस्ट कॉमन रिजर्वायर कौन है? डोमेस्टिक या स्ट्रीट डॉग, जिन्हें हम Stray dogs बोलते हैं, especially in South Asia including India and Africa. वैसे आपने शायद हाइड्रोफोबिया के बारे में सुना होगा। क्या है हाइड्रोफोबिया? फियर ऑफ वाटर, पानी से डर लगता है। देखिए रैबिस डिसीज का वन ऑफ द सिम्टम है दोस्तों, पानी से डर लगने लगता है, ठीक है, इसे हाइड्रोफोबिया बोलते हैं। Now India में हर साल 18,000 से लेके 20,000 तक का रिपोर्टेड केसेस ऑफ रैबिस होते हैं। जो अनरिपोर्टेड है इससे भी ज्यादा होते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से an estimated 45% of all deaths from rabies occur in South East Asia. तो दुनिया भर में जितने रैबिस डेथ्स होते हैं दोस्तों, उसका 45% साउथ ईस्ट एशिया में होता है। वैसे इंडिया में कितना होता है मैंने आपको बोला 33%, ठीक है।
In case rabid death in livestock which remains unnoticed, the condition is more horrible in India. तो इंडिया का कंडीशन काफी हॉरिबल है दोस्तों। हमारे जो लाइवस्टॉक है इनके डेथ का एक मेजर रीजन है रैबिस, और लाइवस्टॉक ओनर्स एंड जो वेटनेरियन सर्जन्स है उनको इन लाइवस्टॉक से रैबिस इन्फेक्ट होने का चांसेस भी ज्यादा है। अब दोस्तों इंडिया में Stray dogs का पॉपुलेशन इतना इंक्रीज होने का रीजन क्या है? वैसे कई सारे रीजन है। एक तो इनका रिप्रोडक्शन बहुत फास्ट होता है, एट द सेम टाइम कई सारे डॉग ओनर्स अपने डॉग्स को अबैंडन करते हैं स्ट्रीट्स में। ये भी एक मेजर इशू है दोस्तों इंडिया में। अगर इन Stray dogs को स्टेरिलाइज नहीं करेंगे, मतलब इनकी जो रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी है उसे डीएक्टिवेट नहीं करेंगे, तो इनकी जो मल्टीप्लिकेशन बहुत जल्दी हो जाएगा। Now solution क्या है दोस्तों? नंबर वन सॉल्यूशन है owners of animals must be fined and must be warned to keep them tethered to their shelters. देखिए जो ओनर्स अपने डॉग्स को अबैंडन करते हैं ना, उनके ऊपर फाइन इंपोज करना चाहिए, ऐसे उन्हें करने नहीं देना चाहिए। Second, facilities must be provided for keeping stray animals in a separate place. जितने स्ट्रे एनिमल्स है दोस्तों, अब उनकी भी गलती नहीं है, है कि नहीं, उन्हें कोई स्ट्रीट्स में छोड़ा या फिर उनका जन्म स्ट्रीट में हुआ तो वो Stray dogs ही रहेंगे। तो इनके लिए गवर्नमेंट की तरफ से एक सेपरेट प्लेस प्रोवाइड करना चाहिए। ये इतना फीसिबल नहीं है, फिर भी it's a solution. And government must take interest in this problem and make some plans with local bodies, animal caring and non-governmental organization. अब देखिए गवर्नमेंट खुद ये सब कुछ कर नहीं पाएंगे तो कई सारे एनिमल केयरिंग इंस्टीट्यूशन है, जैसे कि लोकल बॉडीज है एंड नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो एनिमल प्रोटेक्शन के लिए काम करते हैं, इनके साथ गवर्नमेंट को कोलैबोरेट करना चाहिए Stray dogs का प्रोटेक्शन। वैसे दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से काफी सारे इनिशिएटिव्स रहा है Stray dogs पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए, जैसे कि animal birth control dogs rules 2001 frame किया था central government for sterilisation and immunisation of stray dogs. Sterilisation मतलब क्या होता है मैंने आपको पहले ही बताया, डॉग्स की जो रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी है, बच्चे पैदा करने का जो कैपेसिटी है उसे डीएक्टिवेट करना। दूसरा इम्यूनाइजेशन भी होता है दोस्तों। बेसिकली मैंने आपको पहले बताया ये जो रैबिड एनिमल्स है उनमें रैबिस वायरस इन्फेक्ट होने का चांसेस ज़्यादा है। अगर Stray dogs में रैबिस वायरस आएंगे तो उससे ह्यूमंस में भी ट्रांसमिट होने का चांसेस ज़्यादा है। मतलब अगर कोई Stray dogs जो रैबिस इन्फेक्टेड है उसके साथ ह्यूमंस का कनेक्शन होगा तो सलाइवा के थ्रू ये ह्यूमंस में भी इन्फेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नाउ ये जो एनिमल बर्थ कंट्रोल प्रोग्राम है जिसके थ्रू स्टेरिलाइजेशन एंड इम्यूनाइजेशन होता है उसे इंप्लीमेंट करता है लोकल बॉडीज। लोकल बॉडीज मतलब जो पंचायत, म्युनिसिपैलिटी, कॉर्पोरेशन वगैरह है। वैसे recently central government animal birth control rules 2022 propose किया था। ये बेसिकली 2001 रूल्स को अमेंड करेंगे और ये 2022 रूल्स में रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफाइन किया हुआ है of stakeholders at different levels. तो बेसिकली Welfare and well being of animals ensure करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक एक लेवल में, ये 2022 रूल्स में डिफाइन किया हुआ है। And these rules will help in fulfilling commitment under the National Action Plan for Dog Mediated Rabies Elimination by 2030. Already central government का एक मिशन है दोस्तों, that is National Action Plan for Dog Mediated Rabies Elimination by 2030. 2030 तक रैबीज केसेस को एलिमिनेट करना एक एक्शन प्लान है सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो ये जो 2022 रूल्स है इसके लिए मदद करेंगे। और रिसेंटली इंडिया का first ambulance for street animals भी लॉन्च हुआ था चेन्नई तमिलनाडु में। तो ये सारे गवर्नमेंट की तरफ से इनिशिएटिव है दोस्तों Stray dogs को कंट्रोल करने के लिए, बेसिकली Stray dogs का पॉपुलेशन कम करने के लिए, रैबीज एलिमिनेट करने के लिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो दोस्तों that's it. Supreme Court की तरफ से ये जो सजेशन आया है मेरे हिसाब से 100% सही है, क्योंकि ऐसे ऐसे खतरनाक इंसिडेंट्स रिपोर्ट होते हैं दोस्तों Stray डॉग अटैक्स के रिगार्डिंग। मैं आपको एक इंसिडेंट बताऊंगा जो रिसेंटली केरला में हुआ था। थर्ड स्टैंडर्ड की एक लड़की का डेथ हुआ Stray dogs अटैक की वजह से। अब आप सोचिए दोस्तों, वो बेचारी लड़की क्या करेंगे जब 10-15 आवारा कुत्ते एक साथ उन्हें अटैक करेंगे तो। तो इस तरह कई सारे केसेस रिपोर्ट हुए दोस्तों, छोटे-छोटे बच्चों का डेथ हुआ है, कई सारे लोगों का इंजोर किया है। अब इनके पॉपुलेशन को कंट्रोल तो करना ही पड़ेगा। सबसे अच्छा सोल्यूशन वही है दोस्तों, सबको स्टेरिलाइज करना पड़ेगा। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक लोकल बॉडी को देना पड़ेगा और इफेक्टिव तरीके से ये जो मिशन है इसे इंप्लीमेंट करना पड़ेगा ताकि इनकी जो पॉपुलेशन है नियर फ्यूचर में डिक्लाइन हो जाए।